नमस्कार आप देख रहे हैं वीकी नियूज यूपी और मैं हूँ आपके साथ योगेश अगरवाद किसी के लिए भी अपने खुद की शादी बहुत माइने रखती है हर कोई चाहता है कि उसकी शादी बड़े धूम धाम से हो खुब बेंड बाजा बजे और लोग बरात में खुब नाचे लेकिन आपने बरात में ऐसे लोगों को जरूर देखा होगा जो नाचेने के नाम पर खुब उपद्रों मचाते हैं और नशे में चूर होकर सब को परिशान करते हैं ऐसा ही कुछ हुआ है उत्रपदेश के बरेली में यहां डीजे की थाप पर शराप की नशे में धुद्ध होकर कुछ बरातियों ने खुब उत्पात मचाया और तो लड़के वाले लड़की की मास से ही बसलूकी करने लगे लेकिन इसके बाद जो लड़की ने किया उसे जानकर आप भी चौक जाएंगे आए जानते हैं पूरी खबर तरसल बरेली के गाउं जालिम नगला में रहने वाले मोहलाल के बेटे की बरात शेरगड के गाउं जिया नगला गई थी बरात बड़ी धूम धाम से निकाली जा रही थी लेकिन जब बरात पहुचने ही वाली थी तबी बरात में ही दूले का चचेरा भाई नशे में धुद्ध होकर आ गया और वो नाचने लगा वो बरातियों के साथ ही डीजे पर डांस करने लगा लेकिन वो नशे मितना चूर हो गया था कि उसे आसपास का कुछ दिखी नहीं रहा था उसने मधोसी में ही बरात में नाच रहे बच्चों को धक्का दे दिया जिसके करण कई बच्चे गिर गए और उन्हें चोट लग गई जब बच्चों को धक्का देते हुए दुलहन की मा ने देखा तो दुलहन की मा परातियों को समझाने पहुँची लेकिन समझाने के बज़ाए लड़के के चचेरे भाई ने उनसे ही पसलुकी करना शुरू कर दिया उसने लड़की की मा को ही धक्का दे दिया जिससे उनके हाथ में चोट लग गई जब दुलहन के भाई को पता चला तो वो भी वहाँ पहुँच गया और उसने वहाँ जाकर इसका विरोध किया लेकिन हद तब हो गई जब दूले के चचेरे भाई ने उन्हें भी धका देकर अभधरता की विवाद भड़ता ही चला जा रहा था तब ही खुद दूला वहाँ पहुच गया लेकिन गजब तब हो गया जब उसने अपने चचेरे भाई को समझाने के बजाए खुद बसलुकी पर उतराया और उसे लड़की के भाई को पीटने की धमकी दे डाली और दो और गाउवालों से भी वो भिड़ गया जब बाहर मचे घमसान की खबर लड़की को मिली तो उसका गुसा फूट पड़ा और लड़की ने सीधे शादी करने से इंकार कर दिया और उसने कहा कि जो लोग शादी से पहले उसकी मा और भाई से बसलुकी करते हुए मार पीट कर सकते हैं वे शादी के बाद उसका क्या करेंगे वैसे आदमी से शादी नहीं करना चाहती जो बड़ों की जद ही ना करना जानता हो इसके बाद कुछ लोगों ने समझोता कराने का प्रयाज किया लेकिन बात नहीं बनी और शादी तूट गई लड़की के शादी से मना करने के कारण बारात को बेरंग ही लोटना पड़ा अगले दिन लड़की के पिता ने इस पूरी घटना की शिकायत शेरगड थाने में दी और लड़की वालों के खिलाब बस सलूकी के लिए केस दज कराया आप पुलिस मामले की जाच कर रही है इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में बताएं और ये भी बताएं कि अगर आप लड़की के जगए होते तो आप क्या करते फिलाल इस खबर में इतना ही उत्रप्रदेश की बड़ी खबरों से जोड़े रहने के लिए देखते रही है विकी न्यूज यूपी